नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। बिहार में राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार की तरफ से एक अपडेट आ रही है दोस्तों। एडवर्टाइजमेंट संख्या नौ दो हज़ार बीस का है अपडेट और इसके बारे में सारा डिटेल मैंने आपको पहले भी दिया है, लेकिन आपको थोड़ा सा याद दिला दूं कि इकतीस अक्टूबर इसके लास्ट डेट है फॉर्म भरने के और लिंक एक्टिवेट हो चुका है। तो अगर आप लोग आवेदन करना चाहते हैं तो ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। भारत के किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लोगों का रजिस्ट्रेशन नहीं है बिहार काउंसिल में तो आप यहाँ पे आवेदन नहीं कर सकते। तो आप लोग रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, अभी भी समय है। जी हाँ, तीस अक्टूबर यहाँ पे लास्ट डेट बताया जा रहा है फिलहाल। अगर आपका रजिस्ट्रेशन नहीं है तो रजिस्ट्रेशन कीजिए। और अगर आपने कोर्सेज कर रखे हैं दोस्तों एएनएम या जीएनएम या बीएससी नर्सिंग का, then you can apply. तो क्या क्या क्राइटेरिया है एक बार मैं फिर से आपको थोड़ा सा ध्यान दिला दूं। तो asha trainer का ये पोस्ट है, पाँच सौ पदों की टोटल वैकेंसी है। क्वालिफिकेशन की बात कर ले तो दो साल का डिप्लोमा कोर्स मांगा गया है एएनएम यानी कि auxiliary nurse and the midwifery के लिए। तो जो छात्र यहाँ पर जो भी कैंडिडेट हैं वो अगर वुमेन हैं यानी कि मेल कैंडिडेट नहीं है, फीमेल कैंडिडेट हैं, तो उनको थोड़ा सा यहाँ पे प्रेफर पहले दिया जाएगा मेल कैंडिडेट के रिगार्डिंग, ठीक है, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। और आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। एज क्राइटेरिया की बात कर ले तो मिनिमम एज का क्राइटेरिया आपका पच्चीस है और मैक्सिमम पैंसठ है, यानी कि पैंसठ साल तक के छात्र हैं यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। अब देखिए, अगर आपके पास एएनएम का कोर्स नहीं किया हुआ है तो आपके पास जीएनएम का कोर्स होना अनिवार्य है, या फिर बीएससी नर्सिंग कर रखा है या पोस्ट बेसिक नर्सिंग का कोर्स कर रखा है, नर्सिंग स्कूल और institution of the organisation Indian nursing council की तरफ से आपको अगर मान्यता प्राप्त है आपकी डिग्री का, you can apply for the post. Least two year experience होना चाहिए एज अ ट्रेनर, ध्यान रखेंगे इस बात का। Candidate should have the permanent registration from the Bihar nursing registration council in, या फिर अगर यहाँ पे बिहार वाला नहीं है तो आपके पास अगर इंडियन नर्सिंग काउंसिल का है या फिर एनी स्टेट नर्सिंग काउंसिल का है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बिहार कभी भी ऐसा भेदभाव नहीं करता है अदर स्टेट की जैसा कि अदर स्टेट वाले हैं तो अप्लाई नहीं कर सकते, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं, आप अदर स्टेट से भी आते हैं तो। तो यहाँ पे अगर आपने ये भी कोर्स नहीं कर रखा है तो आप बैचलर डिग्री होना चाहिए आपके पास आयुर्वेदिक मेडिसिन का और सर्जरी का, यानी कि बैम्स का आपके पास होना चाहिए भाई degree. Bachelor Unani medicine for the surgery and the bachelor in the homeopathy medicine and the surgery from the recognized university institution of the candidate should have the permanent registration in the state council Ayurvedic, ठीक है, Ayurvedic and the Unani medicine Bihar Patna में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। दो साल का एक्सपीरियंस यहाँ भी मांगा गया है। जो कैंडिडेट यहाँ पे होम्योपैथी डॉक्टर हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं asha trainer के लिए। सोचिए यहाँ पे वैकेंसी कितनी अच्छी दी गई है कि बड़े अधिकारी भी हैं, पोस्ट वाले भी वो अप्लाई कर सकते हैं, सरकारी नौकरी भाई, ठीक है। तो पोस्ट ग्रेजुएशन है यहाँ पे अगर आपके पास फुल टाइम यानी कि पब्लिक हेल्थ या सोशल वर्क में या सोशल साइंस में you can apply, लेकिन वहाँ पे आपको दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो एक्सपीरियंस मस्ट है यहाँ पे दो साल का आपको अपने रिलेवेंट इस फील्ड में। पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा अगर कर, कर रखा आपने हेल्थ में या फिर सोशल वर्क में और दो साल का एक्सपीरियंस है, then you can also apply. Prefer किया जाएगा यहाँ पे वुमेन कैंडिडेट को, रिटायर staff nurse को और any certificate diploma courses in the computer application. तो ये तीन चीज़ें अगर आपके पास है तो आपको पहले प्रेफरेंस यहाँ पे मिल सकता है दोस्तों। फॉर्म भरने की ज़रूरत है आपको तो ज़रूर भरिएगा। यहाँ पे सारा डिटेल आपको मेंशन कर दिया गया है। ऑनलाइन अप्लाई करने का जो डेट है 25 से लेकर 31 अक्टूबर तक है भाई। सितंबर में इसके बारे में मैं आपको पहले ही बता चुका था, लेकिन ये जो वैकेंसी का अपडेट मैं आपको फिर से यहाँ पे दे रहा हूँ, इसका सिर्फ एक ही कारण है कि 31 अक्टूबर लास्ट डेट है और डेट खत्म होने से पहले आप लोग आवेदन कर लें। तो मैं बीच-बीच में आपको सारी चीज़ें याद भी दिलाता रहता हूँ अपने चैनल के माध्यम से, ध्यान में रखिएगा। जिसको आवेदन करना है वो आवेदन जरूर कर लीजिएगा। ये सारे अपडेट मैंने आप तक पहुँचाए हैं, यही सारा अपडेट यहाँ पे इंग्लिश में भी मेंशन किया गया है, आप लोग इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आपको बता दें कि चयन का आधार क्या होगा, तो इसके लिए आपको 100 नंबर का पूरा एक लिखित परीक्षा होगा, ठीक है। यहाँ पे 50 नंबर का आपका एकेडमिक क्वेश्चन पूछा जाएगा क्वालिफिकेशन से। एक्सपीरियंस के लिए 25 मार्क्स रखे गए हैं, जिसमें से हर साल का एक्सपीरियंस के 5 नंबर दिए जाएंगे। वुमेन कैंडिडेट हैं तो आपको 10 नंबर ऐसे ही यहाँ पे प्राप्त हो जाएगा सीधे सीधे। रिटायर्ड नर्स है तो भी आप यहाँ पे 10 नंबर सीधे सीधे पा लेंगे। अगर कंप्यूटर सर्टिफिकेट है आपके पास, जिन छात्राओं के पास, तो 5 नंबर तो मिलना ही है, तो 25 नंबर तो यहाँ से आपका कवर हो सकता है अगर आपके पास ये है सारी चीज़ें। एक्सपीरियंस है तो 25 नंबर और कवर कर सकते हैं यहाँ से। और ये 50 नंबर का टोटल परसेंटेज ऑफ मार्क्स जो है यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन को लेकर भी दिए जाएंगे। तो ये कंप्लीटली 100 नंबर के चयन के आधार पे आपका परीक्षा होगा। ये परीक्षा इन द सेंस कि आपका मेरिट बनेगा, कोई एग्जाम नहीं होगा यहाँ पे, मेगा सूची के आधार पे ही आपका सिलेक्शन होगा। ये सारे अपडेट थे दोस्तों यहाँ से अप्लाई करने के लिए। आपको क्या क्या चीज़ें की जरूरत पड़ सकती है तो पैरा नंबर 8 में देख सकते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान आपको कॉपी रखना होगा, जिस जो कि फॉर्म आप लोग भरेंगे अभी। 5 पासपोर्ट साइज फोटो रखना होगा जो कि रिसेंटली फोटोग्राफ होने चाहिए। फोटो आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए, आधार कार्ड, पैन कार्ड वगैरह आपके पास होना चाहिए भाई। उसके अलावा आपके पास जन्म तिथि का प्रमाण पत्र में मैट्रिक का उत्तीर्ण प्रमाण पत्र होना चाहिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन, मार्कशीट, डिग्री वगैरह सब कुछ अपने पास रखिएगा। कॉपी ऑफ वर्क एक्सपीरियंस भी अगर आपके पास नहीं है तो मंगा लीजिए, रख लीजिए बनवा के, ठीक। मेगा सूची का यहाँ पर डिमांड किया गया है कि वेटिंग लिस्ट अगर जो बनेगा उसमें अगर जिन लोगों का सिलेक्शन नहीं हो पाता तो वेटिंग लिस्ट में रहेंगे वो लोग, दूसरा वेटिंग लिस्ट से भी कॉल किया जा सकता है उनको बाद में, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस है यहाँ पर सिलेक्ट होने का। फिर भी अगर आप लोगों को कोई डाउट लगता है इस वैकेंसी को लेकर तो यहाँ पे नंबर दिए रखे हैं, तो इन नंबरों पे कॉल करके आप उनसे डायरेक्ट कांटेक्ट भी कर सकते हैं। जी हाँ, तो ये वैकेंसी निकाली गई है राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार की तरफ से और सिग्नेचर देख सकते हैं, कार्यपालक निदेशक का यहाँ पे सिग्नेचर है। इसका एक छोटा सा नोटिस भी दिया गया है, इस नोटिस को आप लोग पहले पेज पे भी पढ़ सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट asha trainer की ये वैकेंसी है दोस्तों, जिसके लिए बिहार लोकेशन रखा गया है। यहाँ पर हाँ, यहाँ पे सैलरी भी मिलेगी आपको बिल्कुल, और जो भी आपका एच आर ए या डी ए बनेगा वो भी आपको साथ में जोड़कर दिया जाएगा। एज की सिंपल सी बात मैंने बता दी है, 25 से 65 तक का एज क्राइटेरिया है आपका, जिसके लिए आप भी आवेदन कर लीजिएगा। जो छात्र यहाँ पे आवेदन करना चाहते हैं या करना चाहती हैं, वीमेन होंगे तो उनको प्रेफरेंस पहले मिल जाएगा। ये सारे डिटेल यहाँ से जो कि मैंने आपको शेयर किए हैं। अब आपको लगता है कि इस वीडियो को शेयर करना चाहिए अपने दोस्तों के ग्रुप में भी, तो आप लोग प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा, किसी एक का भला हो जाएगा इस वीडियो के माध्यम से, तो कितना फ़ायदा होगा। चैनल पे अगर आप हम हमारे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसे ही पल पल की अपडेट के लिए बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको जा सके। बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। अगर आप बिहार के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारा चैनल वाई टी एजुकेशन आप हमारा चैनल वाई टी एजुकेशन भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। जी हाँ, इस रेड कलर के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब यहाँ से भी कर लेंगे बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको जा सके। वाई टी एजुकेशन आपके बिहार के जितने भी एग्जामिनेशन हैं उनकी तैयारी में आपका सहयोग कर रहा है। जी हाँ, आप लोग शाम को हमारे साथ क्यूज कर सकते हैं एट पी एम में, और सुबह आठ सुबह छः बजे ये करेंट अफेयर का वीडियो आपको शेयर किया जाता है, जो कि आपके हर एक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है। तो ये सारे अपडेट जो कि मुझे आप तक शेयर करने थे, आप तक शेयर किए हैं मैंने। और आपको वीडियो कैसा लगा ये आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी ज़रूर बताएंगे। आशा करते हैं कि आप लोग भी asha trainer के लिए आवेदन ज़रूर करेंगे। तो Bihar NHM की तरफ से सीधी भर्ती है, कोई एग्ज़ाम नहीं है यहाँ पर, सीधी भर्ती है, मेरिट बेस्ड आपका सिलेक्शन होगा। ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में सारा डिटेल मैं पहले भी दे चुका हूँ, एक बार फिर से याद दिलाया हूँ, तो आप लोग फॉर्म जल्दी से जल्दी भर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों।